नमस्तर दोस्तों मैं आप लोग का दोस्त प्रिश्णा और आप सभी लोग को स्वागत करते हो हाओ के ना हेग्डू चैनल में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग साथ बात काने वालों कंसल्टेंसी को लेके आप में से बहुत सरे इंजिनियर्स टेकनिकल और नन टेकनिकल स्टुडेंट ये जो कंसल्टेंसी वर्ड है इसको सुने होगी तो consultancy का मगचजब क्या होता है, consultancy का थूरो job क्या होता है और क्या बाकी में एक job पाने के लिए consultancy firm को को पर howard piece payment करना या consultancy fees दना कम पाद सरी है या यह consultancy का थूरो jobs होता है, क्या है secure होता है इस सभी चीज़ों के बारे में details में बताएंगे मगर उससे पहले जो सभी लोग इस चैनल का वीडियो फ़स्ट आइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजे कि education and engineering related और job updates related वीडियो आपको बहुत सब्सक्राइब इस चैनल से मिलेगा तो चलिए दोस्तों जान लेखे consultancy का मतलब क्या होता है First of all देखिए consultancy का मतलब हो गया एक company that gives you a particular advice और a particular field मतलब एक ऐसा company जो आपको advice या सलह प्रोवाइट करेगा कोई एक particular field में मगर आप ही सोचिए क्या आज का date में कोई भी इंसान या कोई भी चीज़ को free में available किया जाता है जी एकदम से नहीं तो आपको advice या कोई भी सलह नहीं के लिए उस particular company को उस fees payment करना पड़ेगा ये fees consultancy की charge के नाम से जाना जाता है और ये जो consultancy firm का business है ये सिर्फ इंडिया में नहीं या फिर सिर्फ बिंगॉल में नहीं all over world में फैला हुआ है और ये बहुत दिने से चले आ रहे है ये totally legal business है मगर अभी बहुत सारा ऐसा fake consultancy के चलते खासकर इंडिया में अभी आप में से जो सभी एक job का search कर रहे है और job search portal में जैसे कि बहुत सारा job searching platform SLIK, sign.com, northly.com, monster.com ये सभी job searching platform पे अगर आपने अपना CV अपलोड किये तो बहुत सारे time आप लोग को एक call receive हुआ होगा जिसके दौरान आप लोगों को बोला गया है एक particular company में आपको job दिया जाएगा मगर इसके चलते आपको registration fees या consultancy चार्ज आपको देना पड़ेगा या आपको first मैना का salary देना पड़ेगा इसी तरह का कुछ टामसें condition आपको दिया गया है तो आप में से बहुत सरे इस content ये सब जो trap पे बहुत सरे ऐसा fake consultancy होता है बहुत सरी ऐसी company हो गया है जहाँ पे खसकर अभी इंडिया और वेश्ट पेकॉल का बात किया जाए तो ऐसा fake consultancy का quantity बहुत ही जाना हो गया है जहां से आपको जो है एक job देने का नाम से कुछ charges आप उसके पास से लिया जाएगा और ऐसा भी company या ऐसा भी cases बहुत सरे time सामने आया है जहां पे आपको job देने के लिए आपका original documents verification के चलते मागा जाता है उसके बाद आपको उस documents प्राफ्ट करने के लिए आपको उहां पर वाइसा देना परता है मतलब उस company या उस particular person को आपको वाइसा दे के अपना सभी original documents आपको उहां से छोड़वाना परता है या कोई job पाने के लिए आपको charges दे रहे है तो उसके बाद या तो आप लोग का जो call है वो company decision नहीं करता या आपको एक ऐसा job देजा जो आपको क्रम का लाइक है ही नहीं तो आज की इस वीडियो में आप लोग कैसे बास सकते हैं इस consultancy को लेके यही सब चीज़ों के बाड़े में बता देगी तो वीडियो साइब थोरा सा लॉंग होगा मगर अगर आपको consultancy के बाड़े में और यह जो भी ट्राप जो भी networking यह छड़ा और फैला हुआ है इस दुनिया में या इस इंदिया के दोरा में इस consultancy को लेके सभी doubts को clear करना है तो वीडियो को end तक देखिए फर्स देखिए consultancy two types होता है एक हो गया consultancy आपको job provide करेगा मगर इसका जो consultancy fees रहता है यह तो कोई particular candidate को provide करना पड़ता है maximum time two types मैंने बताया एक हो गया अगर आप एक job searching candidate है अब job से घर है तो आपको fees permit करना पड़ेगा एक company में job पाने के लिए और एक तरह का होता है आपको पास से कोई भी fees आपको provide नहीं करना पड़ेगा जिस company में आपको job दिया जा रहा है उस company उस particular consultant firm को fees provide करेगा मतलब आपका जो भी job charges होगा job पाने के लिए जो भी घर्चा होगा job के कोज मतलब basically देखिए कोई भी job पाने के लिए कोई भी fees नहीं देना पड़ता है मगर अभी जो situation हो गया है अभी किसी भी particular एक अच्छा company में जैसे की टाटा मोंट्रोस या इसी तरह की टाटा मोंट्रोस basically कोई consultancy के through job लेता नहीं मगर इसके जैसा ही बहुत सारा ऐसा कंपणिया है जहां पर इसका जो भी job searching है अभी इसका online portal पर अभी अगर interview का बात बोल जाए online portal पर advertisement किया जाए तो बहुत खर्चा भर सकता है तो इसी के चलते consultancy firm लोगों को ये responsibility दिया जाता है कि उन लोग को as per requirement candidates कंपणी को provide किया जाए वो भी time के मुताबी तो इसी के चलते तो क्या फ्री में कोई भी concernancy firm उस particular company को suppose माल लीजे मैं महेंत्रा CI का बात करतो महेंत्रा CI ये company है जहां पर diploma mechanical diploma electrical का कोई भी बंदा चाहिए वहां पर 10 वाकेंसी है तो क्या महेंत्रा CI का HR उस 10 वाकेंसी को घोचनी के लिए एक interview attend करेगा मतलब total campus interview होगा या कोई particular institution पर या college में जाके कोई candidates को hire partner के लिए आएगा इसके दौरण time most होगा और उस महेंत्रा CI company का मैं जस्त ऐसे example के तौर से महेंत्रा CI का नाम ले रहा हूँ तो महेंत्रा CI का एक खर्चा provide काना पड़ेगा मगर यही तरह से मतलब यह खर्चे से your time most को बचाने के जलते महेंत्रा CI का जो HR होता है वो HR एक consultant farm को एक काम सौफ देता है उस consultant farm का क्या काम होगा उस consistency का काम होगा आपको जो company का जिस टैप का candidates चाहिए उस ही का requirement के हिसाथ से कुछ candidate उस company को मतलब महेंत्रा CI को वो provide करेगा मगर इसके चलते कुछ चार्चेस आपके पास से लेगा या तो जो चार्चेस रहता है आप खुछ candidate के पास से लिया जाता है या दूसरा हो गया महेंत्रा CI उस consultant farm को provide करेगा उस candidate को मतलब 10 candidate या 15 candidate महेंत्रा CI को provide करने के लिए मतलब उसका जो जरूरत था उस जरूरत को वो consultancy farm fulfill कर दे रहा है इसी के चलते जो चार्चेस रहेगा उस company उसी consultants को provide करेगा मगर अभी इसी तरह की बहुत तरह फेक ऐसा company या विष्ट बिंगॉल के अंदर और औरोवल इंडिया में फैला हुआ है जहां पे आपको job देने के नाम से आपके पास से कुछ रिष्टेस पीज या कुछ charges मांगा जाता है या आपका original documents रख लिया जाता है इसके बाद जब आप अपना original documents का बात करते है लेने का बात करते है या आपका जोग वापस लेने का बात करते है तो वो सब company का वो सब consultant फाम का कोई भी आता बता नहीं चलता है तो दोस्तों मैं आप लोग को एक ही चीज़ क्लियर्ली बता देना चाहतू हूँ अगर आपको सच में कोई job का जोड़ात है तो first of all try कीजे direct on roll company का base पे job पाने की company में CV ड्रॉप कीजे या company में जाके direct बात कीजे क्योंकि अगर आपको यह सब consultants का और कभी भी आपना original documents किसी भी job को पाने के लिए बेड़ी vacation के चलते नहीं दीजे क्योंकि ऐसा कोई भी company नहीं है जहां पे आपको job देने के लिए आपको original documents मांगा जागा हां अगर आप खुद candidate है आप selected हो जाते तो आपको original documents देके मतलब instant 10-15 minutes के बाद वो सबी documents आपको check करके फिर से आपको lota दिया जाएगा मगर कोई भी company या कोई भी consultant firm आपको बहता है आपका documents दीजे आपको verification के लिए लेके जाते हैं उसके बाद आपको मौपस देंगे joining के बाद आपको देंगे या 10,000 या 15,000 आपसे charges करता है तो मेरा recommendation नह उतना पाइसा मत दीजे क्योंकि एक private sector में job पाने के लिए इतना पाइसा देना एकदम से बुरुबग का काम होगा तो उमिद कर तो आपने से जो सभी job seekers job search कर रहे है और अपना CV अपरोड किये तो अगर आप लोग के पास ऐसा call आए तो इस call को ignore करके अपना समझदरी से अ अपना original documents का भी भी कोई भी company को अपना provide मत किजी क्योंकि आपको job पाने के original documents का जोगर नहीं परता है से पूछ time के लिए 10-15 minutes जादा से जदा आपको documents गडिविकेशन में time लागेगा मगार उसके बाद हो आपको दे देगा अगर कोई भी company या कोई ऐसा वंदा आपको बोल चला गया कैसे बता रहा हूँ एक मान लिजे अगर आप एक diploma इंजिर्यार है या एक बिटेक फ्रेसर कंडिएट है तो आपको बताया जा रहा है टाटा मोंटर्स में वैकेंजी है जिसके दौरान आपको supervisor का post दिया जाएगा आपको 35,000 या 30,000 payment per month का हिसम से दिया जाएगा तो देखिए ऐसे फ्रेसर कंडिएट इतना salary है कोई भी company आपको नहीं provide करेगा फर्स तो आपको समाझना पड़ेगा ओर लोग का बात क्यूंकि एक company आपके पास से कुछ output मिलेगा तब ही तो आपको salary provide करेगा बिकर में एक फ्रेसर कंडिएट जिसके पत कोई भी work experience है ने वो इसको क्यों 25,000 देगा इस तरह की बात अगर आपको बोला जाए salary को पहले आप ध्यान में लखे 10 से 15 अजय तक बोला जाए तो ठीक है मकर जब 25 तो 30 हो जाता है तो यह totally भेक हो सकता है तो उमिद कर तो वीडियो अगर आपने एंड तर देखे तो consultancy related जितना में सारा ब झाल जाता है